आज की सीरीज़ में हम वन लाइनर क्वेश्चन जो जीएस में हेल्पफुल होते हैं उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो सर्वप्रथम भारत को इंडिया नाम से किसने संबोधित किया? तो यूनानियों ने सर्वप्रथम भारत को इंडिया नाम से संबोधित किया। चावल के साक्ष्य हमें कहाँ से प्राप्त हुए हैं? रंगपुर एवं लोथल से चावल के साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं। वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर थी। मेसोपोटामिया का अर्थ है दो नदियों के बीच की भूमि। चाक का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ। श्रीनगर की स्थापना अशोक द्वारा विस्तृता नदी के तट पर की गई थी। महावीर के ग्यारह शिष्यों को गणधर कहा जाता था। महावीर के ग्यारह शिष्य क्या कहलाते थे? गणधर। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे अधिक दक्षिण पुरा स्थल कौन सा था? तर दाइमाबाद अहमदनगर जो महाराष्ट्र में है, वो सिंधु घाटी का सभ्यता का सबसे अधिक दक्षिणी पुरा स्थल जाना जाता है। होयसल वंश की राजधानी द्वार समुद्र थी। गंगों की प्रारंभिक राजधानी कोलार। चौथी बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। चौथी बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। पृथ्वीराज रासो के रचयिता चंद्रवरदाई। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल मुनि। चीनी यात्री हेनसांग हेनसांग भारत कब आया था? 630 से 644 ईस्वी के बीच में। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसे विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। जैन धर्म के दो संप्रदाय, श्वेतांबर और दिगंबर। आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में हुआ। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे अधिक पूर्वी पुरा पुरास्थल कौन सा है? तर आल, आलमगीरपुर मेरठ, जो कि यूपी में है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे अधिक पूर्वी पुरास्थल आलमगीरपुर मेरठ यूपी में है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी सरस्वती नदी को कहा माना जाता है। गढ़वाल वंश का संस्थापक चंद्रदेव था। गढ़वाल वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रदेव। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। थैंक यू और फ्यूचर एग्ज़ाम के लिए ऑल द बेस्ट।